इरान ने 48 घंटे का युद्ध लड़ने की पूरी तयारी कर लिए 48 घंटे में इरान 200 मिसाइल फायर करना चाहता है 48 घंटे में इरान अब इस रेट को पूरी तरह खत्म करना चाहता है इरान ने इस युद्ध के लिए एक बड़ी तयारी की है इस तैयारी का वीडियो जब से इसराइल पहुचा है तब से नेतन याहू के सभी कमांडर बाक फुट पर नज़र आ रहे हैं इरान ने वैसला कर दिया है इरान ने ताकत की नुमाई शुरू कर दी है इरान ने ऐसी फायर पावर दिखानी शुरू कर दी है जिसकी जद में जो आएगा वो मिटा दिया जाएगा इरान बताना चाहता है कि इसराइल से वो तक कर लेने के लिए तयार है लेकिन क्या वाकई ऐसा है कि इरान अब इसराइल से युद्ध करना जाता है क्योंकि घाजा से युद्ध निकल कर बाहर फैला तो खत्रा तीसरे विश्व युद्ध का जताया जा रहा है जिसकी आग में पूरी दुनिया जलेगी इरान पर इस स्वक्त पूरी दुनिया के नजर है इसरेल से लेकर ब्रिटन और रूस से लेकर अमेरिका तक सब इरान के इस फायर पावर पर नजर गड़ाए बैठे हैं क्योंकि इन धमाकों, इन रॉकेट्स और इन टैंकों के टार्गिट पर इस स्वक्त दो देश है पहला है इसरेल और दूसरा है उसकी मदद करने वाला अमेरिका, इन दोनों देशों से दुश्मनी की सबसे नई वज़ा इस वक्त गाजा है और वहां हो रही बंबारी घाजा में इसरेल की बंबारी की वज़े से आथ हजार से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं खबरिस्तान नहीं बचे हैं, लोगों को एक साथ दफनाया जा रहा है घाजा की हजारों इमारतें इसरेल के बंब से तबाह हो चुकी हैं घाजा में 21,000 से ज़्यादा लोग कायल हैं और घाजा का हर अस्पताल इस स्वक्त बुरी तरह जख्मी लोगों के इलाज में जुटा हुआ है इनी तस्वीरों की वज़े से इस स्वक्त पूरे पश्यमेशिया में गुस्सा है और इसरेल को बहुत बड़ी वानिंग भी दे दी गई है तुर्की ने कहा है कि इसरेल घाजा पर बंबारी वाला पागलपन बंद करे राजशुपती अर्दौान ने कहा है कि अमेरिका के बिना इसरेल की सेनाग तीन दिन में ढह जाएगी सौधी अरब ने कह दिया है कि इसरेल घाजा में घुसने की कोशिश ना करे इसका अन्जाम बहुत बुरा हो गए इरान की तरफ से सबसे सक्ट बात कही गई है राजशुपती रईसी ने अलान कर दिया है कि इसरेल की होकूमत गिरने वाली है कुल मिलाकर एक बात साफ है कि इसरेल घाजा पर नौन स्टॉप बंबारी की वज़े से पूरे पश्शी मेशिया में घिर चुका है इरान और सौधी अरब की तरफ से तल्ख बातों के बाद अब तुर्की भी इसरेल के खिलाफ उतर चुका है सवाल है कि क्या ये तीनों देश इसरेल के खिलाफ एक्शन को लेकर वाकई गंबीर है या फिर ये सिर्फ एक गीदर भब की है इरान ने इसरेल और अमेरिका दोनों को तराने के लिए बहुत बड़ा युद्ध भ्यास किया है इस युद्ध भ्यास में इरान की सेना ने 200 हेलिकॉप्टर का इस्तिमाल किया है इरान की IRGC यानि Islamic Revolutionary Guards Corps के कमांडों ने इस फाहान के पास अपनी पूरी ताकत दिखाई है इतने हेलिकॉप्टर एक साथ लॉंच करने का मतलब युद्ध ही होता है इसमें इरान के कोब्रा हेलिकॉप्टर भी शामिल हुए यानि मैसेज साफ है इरान बताना चाहता है कि अपनी तरफ बढ़ती सेनाओं के खिलाफ कमांडों आउपरेशन शुरू करेगा दो सो हेलिकॉप्टर के साथ एरान अपनी क्विप रियाक्शन पोर्स का प्रदर्शन कर रहा है क्योंकि अब नए जमाने की युद्ध में तेजी से होई कार्रिवाई ही निरणायक साबित होती है एक बड़ी कमांडों टीम को कैसे दुश्मन के इलाके में उतारना है ये भी दिखाया गया अमेरिका में बने C-130 हर्कुलिस विमान की जरिये कमांडों को कैसे दुश्मन के इलाके में भीजना है इसकी भी तैयारी दिखाई गई लेकिन सबसे खतरनाग मैसेच इरान की ड्रोन पावर है। योक्रेन में शाहिद ड्रोन की कयामत वाली कारिवाई के बाद अब इरान कॉमबेट ड्रोन में सुपर पावर बन चुका है। ड्रोन से मिसाइल कैसे फायर करनी है, दुश्मन पर कैसे पिन पॉइंट अटेक करना ह ये भी इरान के इस युद्धा भ्यास में दिखाया गया। इसके बाद बारी आई है टैक्टिकल मिसाइल, यानि छोटी दूरी पर दुश्मन की टुकड़े पर कैसे सथी खमला करके हाहाकार मचाना है। इरान इसका भी एक्सपर्ट बन चुका है। ये सब भथियारों को इसरैल के बॉर्डर तक ले जाना इरान के लिए आसान नहीं लेकिन एक तरह से ये युद्धा भ्यास करके इरान अपने दुश्मनों को बता रहा है कि अगर उसे अपनी जमीन पर युद्ध लड़ना पड़ा तो मूतोर जवाब मिलेगा। वैसे इरान बार बार कह इरान के तेवर देखकर नेतनियाहू की तरब से एक ऐसा बयान आया है जिसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है नेतनियाहू ने कहा है कि 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले के बीचे इरान है इस बारे में वो पुखता तोर पर नहीं कह सकते नेतनियाहू ने एरान को प्लीन चिट बेदिया सवाल ये भी हुटता है कि एरान से युद को लेकर क्या इसराइल बैक फुट पराच हुगा है और वो एरान से ये भी कहना चाहता है कि वो भी घासा से दूर रहे और अब इरान भी अपनी जनता को खुश करने के लिए इसराइल के खिलाब सिर्फ बयान बाजी पर फोकस कर रहा है साथ में वो युद्धा भ्यास के वीडियो भी जारी करके बताना चाहता है कि ओल इस वेल ऐसे में सवाल है कि जब इरान के लिए ये हत्यार इसराइल की बॉर्डर तक पहुँचाना आसान नहीं तो फिर घासा को कौन बचाएगा क्या घासा को खुद को बचाना होगा क्या घासा के लिए युद्ध की धमकी वाले बयान सिर्फ और सिर्फ दिखावा है ये सवाल इसलिए क्योंकि इसरेल की सेना ने रात के दोरान चलाए गए ऑपरेशन के दोरान घाजा में कार्रवाई की है हलाकि उसे शुरुवाती छटकों के बाद समझ में आ गया कि घाजा में टिक कर ऑपरेशन करना उसके लिए असान नहीं होता ये घासा की तरफ बढ़ती इसरेयल के सैन ये काफिले का वीडियो है जो 7 अक्टूबर का बताया जा रहा है तब हमास की एक एंटी टैंक मिसाइल ने इसरेयल की पैंथर बखतर बंद गाड़ी को टार्गेट किया था इस धमाकी का क्या असर हुआ इसकी रिपोर्ट नहीं मिली लेकिन पैंथर बखतर बंद गाड़ी में 12 से 14 सैनिक सबार किये जाते है गाजा में बंबारी के बीच एक बड़ा होट स्पोर्ट इसरेयल और लेबनन का बॉर्डर बनता हुआ नजरा है लेकिन अब उत्तरी इसरेयल की तरफ लेबनन बॉर्डर पर हिजबुल्ला के हमलों में भी नई धार देखने को मिल रही है अपने 40 से ज़्यादा लड़ापों को गोने के बाद हिजबुल्ला ने इसरेयल की पूस्ट पर एंटी टैंक मिसाइल से हमला तो किया लेकिन अब तक वो इसरेयली फोज का कुछ खास नहीं बिगाड़ पाया है इसलिए सवाल यहां भी उठता है कि गया गाज़ा पर इसरेयल के ग्राउंड ओपरेशन को लेकर हिजबुल्ला के तीवर भी ठंडे पड़ गए है इन सब कयासों और सवालों के बीच हिजबुल्ला ने एक बहुत ही छोटा सा वीडियो जारी किया है जिसमें हिजबुला के महासचीव हसन नसरुला को जाते हुए पीछे से दिखाया गया है सामने हिजबुला का जंडा लगा है इस 12 सेकंड के वीडियो को फिर देखिए क्योंकि कहा जा रहा है कि हजबुला ने इस वीडियो के जरिये इसरेल पर बड़े हमले की तरफ इशारा कर दिया है इरान भी अपनी तयारी पूरी रखना चाहता है इरान ने युद्धा भ्यास में अपने तोप खाने की ताकत भी दिखाई है ये है इरान की चलती फिरती तोप नाम है राद टू इरान की ये तोप 155 मिली मीटर का गोला फायर करती है देखिए कैसे टार्गेट को लेकर तयारी की गए और फिर जब इस तोप ने गोला गागा तो वो कितनी सठीक जगा जाकर खिरा इरान की ये तस्वीरें इसराइल को डराने के लिए है जोके गाजा में बड़ी तबाही हो रही है गाजा में इसराइल के बम फट रहे है उत्तरी गाजा का कोई महला कोई गली बाकी बची नहीं जो इसराइल के धमाते से कुची ना हो गाजा ने इतनी लाशें पहले भी देखी लेकिन इस पार तबाही का मनजर और ज़्यादा खदरनाक नजर आ रहा है पूरे घाजा में इस स्वक्त बारूद पैला हुआ है पूरे घाजा में इस स्वक्त बारूद की भू आ रही है यहां की आबो हवा में बारूद भुल चुका है इसरेल का दावा है कि उसकी अर्फोर्स घाजा पर रोल 300 से ज़ादा स्ट्राइक कर रही है लेकिन घाजा से धूर दुनिया में दो जगए इस युद्ध को कंट्रोल करने के लिए दो वाच टावर तयार हो चुके हैं एक है भूमत धिसागर जहां अमेरिका ने समुद्धनी बेडे तयार कर दिया हैं तो दूसरा है वारस के खाड़े जहां चीन ने अपने छे जंगी जाहाज टैनात कर दिया हैं एक तरफ अमेरिका इस्रेयल को बचाने पहुँच गया है तो दूसरी तरफ चीन की तैनाती बताती है कि उसने एरान को सुरक्षित रखने के लिए अपने मसल पावर दिखाने शुरू करती है चीन की नौसेना अभी तक दक्षिन चीन सागव में अपनी ताकत दिखाती आई है लेकिन इस बार फारस के खाड़ी में चीन के छे जंगी जहाजों का पहुँचना बताता है कि घाजा और फिलस्तीन का युद्धव दुन्या की सबसे बड़ी चक्तर में बदल सकता है चीन क की मौजूद्धी भी इरान का होसला बढ़ा रही है फिलहाग हर जगे इरान के ऐसे ही वीडियो की चर्चा हो रही है और सब ये जानना चाहते हैं कि इरान अफगाजा पर बंबारी को लेकर इसरैल के खिलाफ क्या कर सकता है सबसे बड़ी बात समझने वाली ये है कि इरान नहीं चाहेगा कि ये युद्ध उसकी जमीन तब पहुचे और ज्यादा से ज्यादा एक्शन है गुल्ला की तरब से हो लेकिन फिर भी उसने अपनी तयारी पूरी कर ली है क्योंकि इसरैल पर इरान का हमला हुआ तो उसे रौंदने के लिए अमेरिका की 40,000 सेना पहले से ह खारी देशों में माझूद